जय श्री हरि। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Spiritual Gyan में। आज जिस कथा को हम सुनने वाले हैं उसका नाम है नारद और शरारती बाल हनुमान जी की कथा। शुरू करते हैं। जैसा कि सर्वज्ञात है कि बचपन में Hanuman बहुत शरारती थे। सूर्यदेव को फल समझ के निगलने वाले Hanuman ने विष्णु के परम भक्त नारद को भी नहीं छोड़ा। हुआ यूं कि एक बार बाल हनुमान अपनी माता अंजना के साथ बगीचे में बैठकर बातचीत कर रहे थे। Hanuman के पास प्रश्नों की कमी नहीं थी और माता अंजना उत्तर देते देते थक जाती थीं। ऐसे ही दोनों का प्रश्नोत्तर चल रहा था। तभी कहीं से वीणा की बहुत सुंदर ध्वनि Hanuman के कानों पर पड़ी। बाल हनुमान बहुत उत्सुक हो उठे कि इतना सुंदर संगीत कहाँ से आ रहा है और कौन इतना सुंदर गा रहा है। माता अंजना भी उत्सुक हो उठी। दोनों उस ओर चल पड़े जहां से यह संगीत आ रहा था। दोनों ने देखा नारद मुनि अपनी वीणा लिए गाने में लीन थे। दोनों को देख नारद मुनि चुप हो गए। Hanuman ने नारद मुनि का अभिवादन किया। उसके बाद वो नारद का मार्ग रोककर खड़े हो गए। नारद ने पूछा कि मेरा रास्ता क्यों रोक रहे हो? Hanuman ने कहा कि आपके संगीत से मैं बहुत अभिभूत हूँ, मुझे भी संगीत सिखाइए, तभी आपको जाने दूंगा। नारद मुनि बाल हनुमान के हट को देख हंस पड़े। फिर एक छोटे से टीले के पास बैठ गए और टीले पर अपनी वीणा को रख दिया। अब Hanuman की संगीत की शिक्षा शुरू हुई। जल्द ही Hanuman ने गायन सीख लिया। फिर नारद ने कहा कि अब गाकर सुनाओ। Hanuman ने गाना शुरू किया। Hanuman ने ऐसे राग में गाना शुरू किया कि जिस टीले पर वीणा रखी हुई थी वो पिघलने लगी। नारद मुनि तो आंख बंद करके Hanuman के गायन का आनंद ले रहे थे, सो उन्हें पता भी नहीं चला। टीला पिघलता गया और नारद की वीणा उसमें समाती चली गई। जब Hanuman का गाना बंद हुआ तो टीला वापस पत्थर में बदल गया। नारद ने आंखें खोली और देखा कि उनकी वीणा पत्थर के अंदर फंस गई है। अब नारद को पता चला कि Hanuman ने शरारत की है। बड़ी मुसीबत में फंस गए नारद। उन्होंने Hanuman को कहा कि फिर गाना गाओ ताकि मैं अपनी वीणा ले लूं। अब Hanuman नारद की बात मान ही नहीं रहे थे, वो इधर उधर कूदने लगे। नारद को मुसीबत में देख माता अंजना आई। उन्होंने नारद से क्षमा मांगते हुए Hanuman को आदेश दिया कि वो फिर से गाना गाएं और मुनि की वीणा वापस करें। Hanuman ने कहा, मैं ऐसा तभी करूंगा जब नारद मुनि उनके घर चले और घर के एक एक कोने में अपना पांव रखकर उसे पवित्र करें। ऐसा सुनते ही नारद मुनि काफी प्रसन्न हुए। उन्होंने Hanuman को ढेर सारा आशीर्वाद दिया और उनके कहे अनुसार किया। फिर जाकर Hanuman ने वापस गाना गाया, जिससे नारद को अपनी वीणा वापस मिली। नारद नारायण नारायण कहते हुए अपने लोक चले गए।
बाल हनुमान और नारद की इस कथा से एक शिक्षा भी मिलती है। शिष्य अगर योग्य हो तो गुरु उसके हर हठ को भी मान लेते हैं और भक्त में लगन और सच्ची श्रद्धा हो तो गुरु से मनचाही मुराद भी पाई जा सकती है। तो कैसी लगी आपको ये कथा, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं।